हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है आपके अपने ही यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है English by chhavi sir. तो दोस्तों, आज मैं डिस्कस करने वाला हूं virginia woolf के एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एसे को जिसका नाम है professions for women. दोस्तों, virginia woolf एक मॉडर्न एज की राइटर थीं। इनका बर्थ 1882 में हुआ था और इनकी डेथ 1941 में हुई थी। ऐसा माना जाता है कि मॉडर्निज्म की शुरुआत virginia woolf ने ही की थी। virginia woolf ने अपने एसे professions for women में समाज में चली आ रही महिलाओं के प्रति रूढ़िवादी थिंकिंग के बारे में अपने विचारों को व्यक्त किया है। तो दोस्तों, चलिए अब आपका ज़्यादा समय न लेते हुए शुरू करते हैं हमारा आज का video professions for women. So let's start the summary. Virginia Woolf ने 1931 में वुमेन्स सर्विस लीग में अपनी एक स्पीच में महिलाओं की समस्याओं को लेकर जो कुछ भी कहा था, वह समस्याएं आज भी कुछ हद तक वैसी ही हैं और समाज में इस समस्या को जेंडर इनइक्वालिटी यानी लिंग असमानता के रूप से जाना जाता है। मतलब पुरुषों और महिलाओं को एक समान दर्जा न मिल पाना। इस ऐसे में virginia woolf हमें बताती हैं कि कई चीज़ें ऐसी हैं कि महिलाओं को आगे बढ़ने से रोकती हैं, मतलब उनकी सफलता में बाधा बन जाती हैं और यही एकमात्र कारण है कि महिलाएं समाज में अपना नाम नहीं कमा पाती हैं। virginia woolf कहती हैं कि इस प्रकार की बाधाएं हमें दिखाई नहीं पड़ती हैं और जब तक इन बाधाओं को वुमेन खुद दूर नहीं कर पाएगी तब तक महिलाएं अपने उद्देश्य में कामयाब नहीं हो सकती हैं। यहाँ पर इस ऐसे में virginia woolf अपने खुद के जीवन के एक्सपीरियंस को शेयर करते हुए हमें बताती हैं कि महिलाओं को हर प्रोफेशन में यानी पेशे में परेशानियों का सामना करना पड़ता है। जैसे अगर महिलाएं राइटिंग करना चाहती हैं तो उसे समाज में कई कष्टों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि समाज की पुरानी परंपराओं को तोड़कर आधुनिक जीवन में अप्लाई कर पाना आसान नहीं होता है। virginia woolf बताती हैं, if a woman wants to write a book तो उसे समाज की कई चीज़ों से फाइट करना पड़ता है। मतलब लोग सामने से तो कुछ कहते नहीं हैं, पीठ पीछे कई प्रकार की बातें करते हैं और र्यूमर्स फैलाते हैं। तो महिलाओं को इन्हीं सभी चीज़ों के अगेंस्ट लड़ने की ज़रूरत है और यह ऐसी परेशानियां होती हैं जिसे Virginia Woolf ने एंजल इन द हाउस का नाम दिया, यानी घर का देवदूत। दोस्तों, एंजल इन द हाउस का मतलब होता है कि एक ऐसी महिला जो घर के हर एक काम को संभालने में, काम को करने में माहिर हो, क्योंकि सभी लोग उससे अपेक्षा करते हैं कि वह घर के सभी मेंबर्स की देखभाल अच्छे तरीके से करे। घर की महिलाओं का स्वभाव विनम्र होना चाहिए and she is full of compassion, मतलब महिला दया से भरी हुई होना चाहिए, क्योंकि सोसाइटी महिला को ऐसा बनते देखना चाहती है। And if she can not do this, तो सोसाइटी ऐसी महिलाओं पर प्रश्न चिन्ह लगाने लगता है। आगे Virginia Woolf कहती हैं कि if a woman wants to write, तो उसके सामने एंजल इन द हाउस की समस्याएं आ जाती हैं और बुरा बनने के डर से ऐसी महिला कभी लिख ही नहीं पाएगी और लिखने के लिए उसे she will have to end all his desires to angel in the house, यानी एंजल इन द हाउस की सभी इच्छाओं को उसे मारना होगा। Virginia Woolf कहती हैं कि एक महिला को लिखने के लिए समाज की ऑर्थोडॉक्स थिंकिंग को छोड़कर निडर निडर बनना पड़ेगा, उसे अपने आप पर विश्वास करना होगा। यहाँ पर Virginia Woolf अपने एक्सपीरियंस को शेयर करते हुए कहती हैं कि जब कोई लिखने का काम कर रहा हो तो उसे कोई डिस्टरबेंस ना हो, तभी वह अपनी भावनाओं को अच्छे तरीके से लिख सकती है। लेकिन कभी-कभी समाज महिलाओं की भावनाओं को अस्वीकार कर देता है, क्योंकि समाज के रूढ़िवादी लोग महिलाओं की भावनाओं को नहीं समझते हैं। लेकिन जब एक महिला कुछ लिखते समय इन ऑर्थोडॉक्स विचारों को सोचती है तो वह लिखना बंद कर देती है, क्योंकि वह इन सब बातों को अपने दिल और दिमाग में बसा लेती है।
यहाँ पर Virginia Woolf को फील होता है कि एक महिला की सक्सेस का द एंड समाज के कुछ ऑर्थोडॉक्स पर्सन्स के कारण हो जाता है। यहाँ पर वुल्फ का मानना है कि एक महिला को हर क्षेत्र में कंप्लीट फ्रीडम मिलना चाहिए, तभी एक महिला स्वतंत्र रूप से किसी भी काम को बहुत अच्छे तरीके से कर सकती है। Virginia Woolf आगे कहती हैं, समाज में जैसा डिसीजन लेने का फ्रीडम पुरुषों के पास है, वैसा ही फ्रीडम महिलाओं के पास भी होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो समाज में ये जो मेल और फीमेल के बीच डिस्क्रिमिनेशन चला आ रहा है, इसमें फुल स्टॉप लग सकता है, क्योंकि in the end of twentieth century there were no freedom for women, क्योंकि उस समय महिलाओं में अपने राइट्स के लिए बोल भी नहीं सकती थीं, क्योंकि ट्वेंटीथ सेंचुरी में महिलाओं को लिखने की फ्रीडम नहीं थी, क्योंकि पुरुष प्रधान समाज होने की वजह से महिलाओं को खुलकर बोलने की आज़ादी नहीं थी। ऐसे के अंत में Virginia Woolf कहती हैं कि यदि महिलाएं अपने समाज के लिए, अपने घर के लिए या खुद अपने लिए कुछ करना चाहती हैं तो महिलाओं को समाज में चली आ रही रूढ़िवादी विचारधाराओं से बाहर आना होगा। And the women don't do this तो शी कांट स्टैंड हरसेल्फ और कभी सक्सेस नहीं हो पाएंगी। तो दोस्तों, ये था आपका एसे professions for women. यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.